आपने Scam 1992 वेब सीरीज देखी होगी, नहीं देखी होगी तो हर्षद मेता का नाम सुनाओगा कि किस तरह से उसने बैंक रिसीट यानी BR के लूपोल का इस्तेमाल करके करोडो रुपए कमाएं जिसको Scam कहा गया, कुछ-कुछ ऐसा ही, लूपोल ढूण कर हमारे जो बाबा र पैसा लगा है, दो साल में आप हजारो करोडो रुपए कमा सकते हैं, आज हम इसी पर बात करने वाले हैं, हम देखें रेनियन पपलर कोड़, एक कंपनी थी रुची सोया, हो सकता, अगर आप खबरे फॉलो करते हो, आपने उसका नाम हाल पिलाल में कई बार सुनाओ, रु का करजा था, और इसमें से करीब करीब 9800 करोडो रुपए, कुछ सरकारी बैंकों का था, तो फिर वैलुएशन की गई, ये किया गया, ये पैसा सारा वापस नहीं मिल सकता, तो इसका आधा वापस ले लिया जाए, तो 3300 करोडो रुपए, पे बात की गई, कि भाई, 3300 करो पतंजली ने बोली लगाई, अडानी विलमर, जो फॉर्चून तेल बनाती है, और तूसरी पतंजली, अडानी विलमर ने अपनी बोली वापस ले लिया, अचानक से कि हमको बोली नहीं लगानी है, पतंजली की जो बोली थी, वो एकसेप्ट हो गई, और उसके बाद का गय है, मैं कहता हूं, मैं इसे बेचूंगा, 100 रुपय का, एक उधारन से समझते हैं, सामने वाला आदमी कहता है, मुझे 100 रुपय में बेच दीजे, मैं उसको सामान देता हूं, अब वो कहता है, मेरे पास 100 रुपय तो है नहीं, तो मैं ही उसको 100 रुपय उधार देता हूं, और वो 100 रुपए मुझे वापस देगा, लेकिन पतंजली ने अभी पैसे वापस नहीं थी, वने 32 करोट रुपए उन बैंकों से लोन लिया, जब कि पतंजली की जो लोन की छंता थी, उससे ये लोन बहुत जादा था, मतलब पतंजली को इतना लोन नहीं मिल सकता था, लेकि बैंकों का पैसा डूब गया, उस पैसे को रिकवर करने के लिए किसी दूसरी कंपनी को बेशने की बात आई, उस स्थिती में भी बैंकों ने फिर उस कंपनी को लोन दिया, कि हमारी बरबात कंपनी हमीसे खरीद लो, हमीसे उधार लेके खरीद लो, इतना होने के बाद, प बॉर्ड आफ-डरेक्टर शामिल होते हैं जिसमें राम देव को व्में कि आुट क्यों क समेल किया... और उसके बाद रुची सोया की कीमत लगातार बढ़ना शुरू हुई अचानक सारी जीदे सही हो गई है और दो साल बाद कंपनी एफपी ओ लाती है और जो तालिस सो करोरो रुपए बैंकों से उधार ले रखे थे उसको लोटाने के लिए 20% हिस्तेदारी बेशती है कंपनी की वैल्यू इस समय उस हिस्तेदारी के अलावा हो चुकी 31,000 करोरो रुपए 80% शेर बाबा राम देव के पास है यानि समझ लीजिए एक कंपनी जिसके लिए बैंकों ने Shkary, जिसमें हमारा अपका टैक्स का पैसा जमाता उन्होंने का किस कंपनी का कुछ नहीं हो सकता इसको गबाड के दाम में बेच दो आइस कबाड के दाम में एक आदमी ने खरीदा उस आदमी ना भी अपनी जेब से पैसा नहीं लगाया उसने उन्हीं बैंकों से उधार लिया और उधार भी तुरंद नहीं लोटाया कहा कि जब पैसा वापस होगा तब लोटाएंगे अभी तो उधार लिया है खरीदा है खर्चा होगा उसके बाद दो साल के अंदर उस कंपनी में बता नहीं क्या हुआ कि वचानक से इतनी बड़ी कंपनी बन गए कि सिर्फ 20% इस्सेदारी उन्होंने वापस बेच कर पबलिक में शू करके और वो 43 सो करोड़ उपर जमा करके और कंपनी का करदा निप्टा दिया नुकसान किसका हुआ हमारा आपका जो कंपनी को शुरुआत में बैंकों ने पैसा दिया था वो NPA में चला गया बैंक घाटा दिखाएंगे उसको कि बैंकों के लिए इतना non-performing asset बन गया और वो घाटा हमारी आपकी जेब से जाएगा सरकारी बैंक कि यह स्थी और खराब होगी हम और आप लाग दो लाग का लोन ने ले जाते हैं तो उसकी भी वसूली होती है आजकल तो हो गया कि बसूली नहीं कर पाएंगे आप पैसा नहीं जुका पाएंगे तो बृर्लोजर भी चल जाएग तो सारी चीज़े होती है लेकिन जब आप इतने हजार करोड का लोन मांगते हैं तो बैंक आपको लोन भी देती है company भी देती है साथ में loan के साथ कि इसको चलाल हो और उसके बाद रामदेव बिना एक भी पैसा लगाए देखिये रामदेव की जेब से क्या गया उन्होंने एक company bank से loan लेकर उसी bank से खरी दी उसके बाद उस company के profit से ही उसकी एक हिस्सेदारी बेची और उससे पैसा चुका दिया रामदेव की अपनी जब से कुछ नहीं किया लेकिन रामदेव एकत्रसार करोड के मालिक बन गया पतंजली ट्रस्ट जो है वो कत्रसार करोड का मालिक बन गया और कुल मिलाके य को आप किर info नई केसी पैसा अठीक सब्सक्राइब करोड़न है में